हेलो फ्रेंड्स, गाइस आप सबने एक्सेल तो बहुत यूज करा होगा, पिवट टेबल्स भी बहुत यूज करी होंगी, लेकिन क्या पिवट टेबल्स को यूज करके आपने audit sampling करी है? क्या आपने पिवट टेबल्स को यूज करके pareto analysis करी है? यस, जो आपने बचपन में रूल सीखा था 80-20 वाला, क्या उसको audit में अप्लाई करा है with the help of Excel and pivot tables? आज की वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं कैसे हम एक्सेल का यूज करके बेस्ट audit सैंपल्स निकालेंगे, पिवट टेबल्स का यूज करके कैसे pareto analysis करेंगे और एक्सेल अपने आप हमको कैसे बेस्ट सैंपल्स निकाल के देगा। तो आ जाओ भाई, वीडियो शुरू करते हैं और अपने हाथ से audit sampling करते हैं। बहुत ही मजा आने वाला है और अगर वीडियो अच्छी लगे तो जरूर से लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
बॉस की रिक्वायरमेंट आई अब थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स। बॉस ने कहा कि साहब आप बेसिक डिटेल तो निकाल लेते हो, जो डिटेल मैं मांग रहा हूँ फटाफट निकाल के आते जा रहे हो। अब एक ऑडिटर के एंगल से सोचते हैं। pareto analysis सुनिए आपने, एक pareto analysis करते हैं। 80-20 रूल याद है? 80-20 रूल क्या था? पैरेटो साहब ये बोलते थे कि कई बार क्या होता है कि 80% ऑफ वैल्यूज यानी 80% of data is conceived in 20% of item, यानी कि खाली 20% चीजों में 80% वैल्यू आपकी निकल के आती है। ऐसा बहुत नॉर्मली होता है। इसका मतलब क्या है सर, अगर हम इसी डेटा की बात करें तो कितने इनवॉइसेस में आपकी मैक्सिमम इनवॉइस वैल्यू की कवरेज हो जाए, कुछ ऐसी एनालिसिस हम करना चाहे तो क्या हम पिवट टेबल्स की हेल्प से कर सकते हैं? The answer is yes. ये हेल्प हमें, ये चीज हमें किस चीज में हेल्प करेगी? ये चीज हमारी audit टेस्टिंग में हमें हेल्प करेगी कि supposingly if 10 invoices cover maximum value of data, then हमें खाली वो 10 इनवॉइसेस चेक करेंगे तो हमारी मैक्सिमम कवरेज हो जाएगी for the purpose of audit. देखते हैं अभी जो चीज मैंने बोली वो कैसे होगी। pareto analysis देखते हैं, एक पिवट टेबल बनाते हैं इसी डेटा पे। Again we'll go to customer data, insert pivot table, enter. और यहां पे अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे इनवॉइस वैल्यू को ही ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इन रोज, और इनवॉइस वैल्यू को ही ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इन वैल्यूज। और एक बार नहीं चार बार ड्रैग एंड ड्रॉप कर लो वैल्यूज में। मैं बताता हूं क्यों कर रहे हैं हम ऐसा। चार बार इनवॉइस वैल्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप कर लो इनवॉइस वैल्यूज में। एक वैल्यू, एक कॉलम हम रखते हैं फॉर वैल्यूज जैसा आ रहा है, एक कॉलम रखते हैं हम परसेंटेज का कर लेते हैं, show values as percentage of column total, okay. एक काउंट का कर लेते हैं, Show values as, summarise values as count, okay. और एक कर लेते हैं काउंट की परसेंटेज का, summarise values as count and also show them as percentage. हमने एक बार वैल्यूज को एज परसेंटेज किया, देन थर्ड कॉलम में हमने काउंट किया इनवॉइसेस का, एंड फोर्थ में हमने काउंट का परसेंटेज किया। आपको जिनका पुराना एक्सेल है उनको वैल्यू फील्ड सेटिंग्स पर जाके करना पड़ेगा, राइट क्लिक करके एक एक करके कर लो। फिर मैं बताता हूँ कि हम क्या चीज़ कर रहे हैं और क्या उसका आउटपुट आएगा। अब जो हमारा फर्स्ट कॉलम है जो कि हमने इनवॉइस वैल्यू ड्रैग करी थी रोज में, उस पर आएंगे और राइट क्लिक करेंगे and we'll group, we'll group the values. Group पे क्लिक करके स्टार्टिंग एट जीरो कर दो इसको, स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो, एंडिंग तो जो हमारा लास्ट इनवॉइस होगा वो बाय डिफॉल्ट आ रहा होगा इधर। तो स्टार्ट हमने किया जीरो से and we'll group this by one lakh, यानी कि हम वन वन लाख के बैंड्स बनाएंगे इनवॉइसेस के और उसमें हम इसको ग्रुप करना चाह रहे हैं। हमारे सारे इनवॉइसेस को हम वन वन लाख के बैंड्स में ग्रुप करना चाह रहे हैं। आप इसको कुछ भी कर सकते हो, fifty thousand, two lakhs, three lakhs. एक बार अभी वन लाख करके देखते हैं क्या आता है आउटपुट। तो we'll group this by starting from zero ending at जो भी हमारा लास्ट इनवॉइस है बाय डिफॉल्ट आ रहा होगा, and we'll group this by a band of one lakh. Okay करा हमने, तो यहाँ पे हमारा आउटपुट आया जीरो से लेकर वन लाख, वन लाख से टू लाख, टू से थ्री, थ्री से फोर और एंड तक हमारे वन वन लाख के बैंड्स के इनवॉइसेस यहाँ पे बन गए। उनकी इनवॉइस वैल्यू आ गई, उनकी परसेंटेज आ गई, उनका काउंट आ गया, उनका काउंट का परसेंटेज आ गया। क्या हमें यहाँ पे कुछ दिखता है? वन वन लाख के बैंड्स बना दिए हमने और यहां से हम क्या एनालाइज कर पा रहे हैं, हमारी टोटल सेल वैल्यू थी three crore twenty nine lakhs, three crore two lakhs ninety three thousand two forty three, right. इस बैंड का क्या मतलब है, जीरो से लेकर एक लाख तक के, जीरो से लेकर एक लाख तक के छोटे छोटे से इनवॉइसेस की वैल्यू है हमारी seventy nine lakh eighty one thousand three one seven, which account for only twenty six percent of the sales, यानी कि तीन करोड़ में से छब्बीस परसेंट, सेवेंटी नाइन लाख सिर्फ हमारे छोटे छोटे इनवॉइसेस। और कितना काउंट है वो वो है हमारे three thirty nine out of three sixty, तीन सौ साठ में से थ्री थर्टी नाइन इनवॉइसेस हमारी सिर्फ कवरेज करते हैं in terms of value twenty six percent, and in terms of quantity, in terms of number ninety four percent of invoices, यानी कि three thirty three, three thirty nine out of three sixty, ninety five, ninety four percent of invoices cover for only twenty six percent of value.
यानी कि बचे हुए आपके ये पाँच छः percent of invoices cover for, ये सबको आप टोटल करके देखो तो यहाँ पे आपका सम आ रहा है, यहाँ पे सम आ रहा है आपका 73.65%, यानी कि 5% of the invoices cover 73.65% of value. समझ आ रहा है आपको ये चीज? समझ आ रही है ये चीज? कितने इनवॉइसेस हैं ये, ये टोटल करो आप काउंट इनका, तो मात्र सिर्फ 21 सम, सम कितना है 21, only 21 invoices cover for 75% of value. तो एज ऑडिटर 360 में से अगर आप खाली ये 21 इनवॉइसेस चेक कर लोगे तो आपकी 75% ऑफ इनवॉइस कवरेज हो जाएगी। क्या ये चीज़ समझ आ रही है सबको कि हमने pareto analysis कैसे करी है? यहाँ पे आपको सामने ही दिख रहा है कितनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिख रही है कि 95% ऑफ द इनवॉइसेस, 339 invoices out of 360 cover for only 26% of value, यानी कि बचे हुए हमारे 21 इनवॉइसेस हमारी 75% ऑफ वैल्यू कवर करते हैं। तो अगर हम इन्हें इनमें से 21 इनवॉइसेस को चेक कर लें तो हमारा मैक्सिमम audit 75% ऑफ audit कवरेज हो जाएगी। तो देखो आपको एनर्जी कहाँ लगानी है, आपने 2 मिनट में ये चीज़ एनालाइज करी कि हमको कौन से इनवॉइसेस चेक करने हैं फॉर our audit purpose. एक और मैजिक देखें, अगर हमें जानना है कि ये 3 इनवॉइसेस कौन से हैं, पिवट टेबल में हमको जानना है कि 3 इनवॉइसेस कौन से हैं, तो क्या हमें जाके कहीं ढूंढना पड़ेगा? हमें क्या करना है, हमें सिर्फ यहाँ पे डबल क्लिक करना है और हमारे सामने वो 3 इनवॉइसेस आ जाएंगे जो कि हमने यहाँ पे देखे थे। सिमिलरली अगर आप यहाँ पे किसी और को क्लिक करोगे, अगर आपको ये 2 इनवॉइसेस देखने हैं तो यहाँ पे आप डबल क्लिक करो और ये 2 इनवॉइसेस आपके सामने रॉ डेटा में से निकाल के आपको दे दिए एक्सेल ने। आप क्लाइंट से मांगो, इनको चेक करो और अपना audit कंप्लीट करो। So this is the power of Excel and pivot tables. आपने सीधा ड्रिल डाउन किया पिवट में से और आपके पास रॉ डेटा भी आ गया। आपने जो भी एनालाइज एनालिसिस करनी है वो आपको पिवट टेबल से आप कर सकते हो। आपको ड्रिल डाउन करके बेसिक डेटा पे जाना है आप वो भी कर सकते हो। आपको कोई भी चेकिंग करनी है आगे आप क्लाइंट से मांग सकते हो।
गाइस आई होप आपको मजा आया होगा और ऐसी प्रैक्टिकल इनसाइट्स के लिए और हैंड्स ऑन ट्रेनिंग के लिए डेफिनेटली विजिट thinkingbridge.in। वहां पे हमने बहुत सारी MasterClasses बनाई हुई हैं और आपको हर चीज इंडस्ट्री एक्सपर्ट से वहां पे सीखने को मिलेगी। और सिर्फ आप सीखोगे नहीं गाइस, वहां पे अपने हाथों से ये सारी ट्रेनिंग्स में आप काम करने वाले हो, रियल वर्क पेपर्स पे अपने हाथ से अपने लैपटॉप पे काम करने वाले हो और बिग फोर्स के लिए, फर्म्स के लिए इंडस्ट्री रेडी आप होने वाले हैं। Definitely do pay a visit to thinkingbridge.in और वहां पे एक जबरदस्त सेल भी चल रही है। आपको ये कोड यूज करना है जो स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है and you will get a significant discount. I will see you in the next video guys, thank you very much.